नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ ETFs के बारे में, जिसमें आप लोग को आगे क्या कोर्स ऑफ एक्शन रखना है, किस ईटीएफ में अभी बाई करके चलना है और किस ईटीएफ में अभी वेट एंड वॉच करना है, तो वो सब हम लोग बात करेंगे। तो इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम लोग निफ्टी फिफ्टी की बात करेंगे। तो निफ्टी फिफ्टी में हम लोग को बड़ा गिरावट देखने को मिल रहा था। पहले तो एफ I का लगातार सेलिंग के कारण हम लोग को फॉल देखने को मिल रहा था और उसके बाद रशिया यूक्रेन में जो टेंशन चल रहा है उसके कारण भी मार्केट में बड़ा फॉल देखने को मिला। लेकिन अभी फ़िलहाल की बात करें, यूएस मार्केट में भी कुछ एक दो दिन से तेज़ी देखने को मिल रहा है और लेकिन इंडियन मार्केट अभी साइडवेज चलते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो फिलहाल की बात करें तो हम लोग जो अपना मेथड यूज़ करते हैं, तो एक हम लोग 20 का मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग लगाते हैं दोस्तों पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं, जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। और हम लोग बाई करना कब पसंद करते हैं, जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चले या बेस्ट होता है 200 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे चले। तो निफ्टी फिफ्टी में हम लोग बात करें, एक डेढ़ साल से लगातार बुल रन चल रहा था और पहली बार अभी निफ्टी फिफ्टी आपको 200 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे चलते हुए दिख रहा है। तो अगर मान लीजिए आपको नया फ्रेश एंट्री NIFTYBEES ETF में बाई करना है जो कि निफ्टी फिफ्टी पे बेस्ड होता है, तो यहाँ पे आप लोग कुछ क्वांटिटी बाई करके चल सकते हैं। पहला तो हम लोग यहाँ पे बाई करने के लिए बोले थे, तो अगर इस लोकेशन पे आप लोग बाई किए होंगे तो तुरंत से एवरेजिंग नहीं करना है और हम लोग को वेट करना है। लेकिन कुछ क्वांटिटी अगर ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं। एक और ग्रीन कैंडल का वेट करें, अगर वन परसेंट का भी ग्रीन कैंडल आपको दिखता है निफ्टी फिफ्टी में तो आप लोग बाई करके कुछ एवरेज कर सकते हैं। नहीं तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी है ट्रेंड डाउनवर्ड का है, ट्वेंटी का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है और 200 डेज के मूविंग एवरेज को क्रॉस करने के पोजीशन में आ चुका है। तो अगर क्रॉस करता है तो हम लोग को बड़ा फॉल निफ्टी में देखने को मिलेगा और पहला टारगेट है 16,000 तक मार्केट जा सकता है। और उसके बाद अगर वहाँ भी ब्रेक होता है तो हम लोग को अगला करीब 15,339 तक मार्केट आते हुए दिख सकता है नियर टर्म में। तो हम लोग ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करेंगे, बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट होता है। शेयर मार्केट का सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट आपको माना जाएगा निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड और NIFTYBEES ETF में। तो बेझिझक इन्वेस्टमेंट करें, कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि ईटीएफ कभी डूबता नहीं है दोस्तों। कभी टॉप के 50 कंपनी इंडिया के डूबेंगे नहीं, हमारा पैसा डूबेगा नहीं, इसलिए संकोच फ्री होकर के आप लोग को पैसा लगाना है। तो ऐसे तो बहुत सारे फंड हाउसेस का ईटीएफ निफ्टी फिफ्टी का आता है, लेकिन हम लोग निप्पॉन इंडिया का ही निफ्टी फिफ्टी को रिकमेंड करते हैं, NIFTYBEES को, क्योंकि इसका लिक्विडिटी बहुत ही हाई होता है। आप जब चाहे जितना चाहे उतना बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, तो इसलिए NIFTYBEES को ही बाई करना है। और एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम होता है, 0.05% का।
जो कि आपको किसी भी म्यूचुअल फंड में करीब वन परसेंट का एक्सपेंस रेशियो ही चार्ज होता है, जो आपको रिटर्न मिलेगा इतना डिडक्ट होके मिलेगा। तो NIFTYBEES का एयूएम भी अच्छा खासा है, करीब 5677 करोड़ का बड़ा एयूएम है, तो लोगों ने इसमें बढ़िया से इन्वेस्ट कर रखा है। और अगला ईटीएफ की बात करेंगे, बैंक बीज ईटीएफ के बारे में हम लोग बात करेंगे। निफ्टी बैंक ईटीएफ पे बेस्ड होता है बैंक बीज ईटीएफ, जिसमें आपको देश के टॉप टेन प्राइवेट बैंक्स मिल जाते हैं बहुत ही सस्ते प्राइस पे, थ्री फिफ्टी एट रुपीज़ का प्राइस है, तो इस पे आप लोग बाई कर सकते हैं। आपका सभी बैंकिंग स्टॉक्स जो कि टॉप के इंडिया के हैं उसमें इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, जैसे H D F C bank, I C I C bank. आपको इंडिविजुअली पैसा लगाने का किसी भी स्टॉक में ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए हम लोग ईटीएफ के माध्यम से इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न हम लोग को मिल ही जाएगा और सेफ्टी भी रहता है। तो फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे आ चुका है। और निफ्टी बैंक में हम लोग देख रहे थे दोस्तों, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था और उसके बाद F I I D I S का सेलिंग आता है और हम लोग को बड़ा फॉल निफ्टी बैंक में भी देखने को मिलता है। तो फिलहाल की बात करें तो निफ्टी बैंक या बैंक बीज में आप लोग कुछ क्वांटिटी अगर बाई करना है तो बाई कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा हम लोग को वेट करना पड़ेगा। एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का कम से कम इसमें 2-3% का कैंडल हो ग्रीन कैंडल तभी बाई करना है, क्योंकि ट्रेंड डाउनवर्ड का है। आज भी हम लोग को फॉल होते हुए बैंक निफ्टी में अच्छा खासा फॉल देखने को मिलता है, करीब 3% के करीब। तो ट्रेंड डाउनवर्ड का है और भी बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे पिवट सपोर्ट भी है और पीछे भी यहाँ पे सपोर्ट लिया था, तो यहाँ पे अच्छा खासा लोकेशन है। इस पिवट पे आप लोग कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं बैंक बीज ईटीएफ में। तो थोड़ा एक दो दिन का वेट करिए एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का, नहीं तो और भी बड़ा फॉल होगा। तो हम लोग ग्रीन कैंडल के बाद हम लोग कुछ क्वांटिटी बाई करके चल सकते हैं। ऊपर के प्राइस पे भी लिए हुए हैं तो यहाँ एवरेज करते रहे। तो आप लोग दोस्तों अभी SIP के मोड से ही इन्वेस्टमेंट जारी रखें। आप लोग मंथली SIP भी कर सकते हैं और चार्ट एनालाइज करके भी SIP करिएगा तो ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो हम लोग चार्ट एनालाइज करके ही रिटर्न निकालने का ज़्यादा प्रयास करते हैं। और बैंक बेस्ड ईटीएफ के हम लोग एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो 0.18% का एक्सपेंस रेशियो आपको लगता है, तो इसमें थोड़ा little bit higher expense ratio आपको देना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल की बात करें तो और सारे जितने भी म्यूचुअल फंड हैं उनसे बहुत ही कम आपको एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे लगता है। तो लिक्विडिटी की बात करें तो हाई लिक्विडिटी है, आप लोग जितना चाहें उतना बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। एयूएम आपको देखने को मिल रहा है करीब 9700 करोड़ का एयूएम है, तो लगभग बहुत ही बड़ा एयूएम है। NIFTYBEES से करीब करीब डबल का एयूएम आपको देखने को मिल रहा है। तो बैंक बीज में बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लोगों ने कर रखा है, तो हम लोग को भी ज़रूर से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और अगला ईटीएफ जिसमें हम लोग को कुछ खरीदारी करके चलना चाहिए दोस्तों वो है नेटफिट IT. Netfit IT ETF आपको निफ्टी आईटी इंडेक्स पे बेस्ड होता है, जहां पे आपको टॉप के आईटी कंपनीज में आपका इन्वेस्टमेंट हो जाता है, जैसे टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस, सभी में आपका पैसा लग जाएगा मात्र बहुत ही छोटा अमाउंट में, जैसे थर्टी फाइव रुपीज़ तक में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे हम लोग को लगता है T C S thirty eight hundred, thirty five hundred का शेयर है, एक बाई करने में हम लोग को बहुत ही बड़ा अमाउंट लगता है। लेकिन आप ईटीएफ के माध्यम से भी टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस सभी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, माइंट्री, तो आप लोग को ईटीएफ में ज़रूर से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। देश का फोकस डिजिटल इकोनॉमी की तरफ है और डिजिटल क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा प्रगति हो रहा है। इस कारण से आईटी सेक्टर बहुत ही ज़्यादा इंडिया का ग्रोथ पहले भी किया है और आगे भी आने वाले समय में करने वाला है। तो नेटफिट आईटी में आप लोग को बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। करीब टेन परसेंट तक का वेटेज आप नेटफिट आईटी ईटीएफ को दे सकते हैं अपने पोर्टफोलियो वेटेज का। और आप अपने पोर्टफोलियो का ईटीएफ में बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट करें, करीब ट्वेंटी से थर्टी परसेंट आपका वेटेज केवल ईटीएफ में होना चाहिए। तो सेफ्टी का भी गारंटी होता है और जब भी, भी हम लोग के पास एक्स्ट्रा पैसा हो तो हम लोग ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो कोई हम लोग को डरने वाली बात नहीं होता है। ऐसे हम लोग स्टॉक किसी भी प्राइस पे खरीदते हैं तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी होता है ट्रैप्ड होने के लिए, लेकिन ईटीएफ में अगर ट्रैप भी हो जाते हैं दोस्तों तो पैसा तो हम लोग का सेफ रहेगा और लॉन्ग टर्म तक बने रहेंगे तो अच्छा रिटर्न निकाल ही लेंगे। तो नेटफिट ईटीएफ में भी आप लोग बाई करके चल सकते हैं। एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करें, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब आ चुका है तो बेस्ट लोकेशन होता है पहला एंट्री लेने के लिए। ट्रेंड डाउनवर्ड का है इसलिए ज़्यादा क्वांटिटी नहीं बाई कीजिएगा, कुछ स्मॉल ही क्वांटिटी में बाई करके चलना है। तो एक दो तीन परसेंट का अच्छा कैंडल आपको दिखता है तो उसमें आप लोग कुछ एंट्री बना सकते हैं नेटफिट आईटी में। और नेटफिट आईटी की एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 0.22 परसेंट का एक्सपेंस रेशियो आपको लगता है, जो कि हम लोग को बहुत ही कम एक्सपेंस रेशियो है as compare to mutual fund. और हम लोग लिक्विडिटी की बात करें तो हाई लिक्विडिटी है तो कोई प्रॉब्लम आपको बाइंग सेलिंग में नहीं होगा। एओएम की बात करें तो 980 करोड़ का एओएम है, तो अभी नया ईटीएफ था तो इसलिए एओएम थोड़ा कम है। और अगला ईटीएफ की बात करेंगे दोस्तों, ये है निफ्टी फार्मा का ETF Netef pharma. Netef pharma ETF भी निपॉन इंडिया का ही प्रोडक्ट है। सभी हम लोग निपॉन इंडिया का ही प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं क्योंकि ईटीएफ में सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी निपॉन इंडिया के ही प्रोडक्ट्स का होता है, तो इसलिए हम लोग इसका ही ईटीएफ बाई करके चलेंगे। तो निफ्टी फार्मा की बात करें तो इसमें भी हम लोग को साइडवेज मोमेंटम बहुत ही दिनों से चल रहा था, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर चल रहा था, लेकिन बहुत ही बड़ा साइडवेज मोमेंटम था और उसके बाद हम लोग को फॉल देखने को मिलता है। तो फिलहाल की बात करें तो हम लोग प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से वेल बिलो चल रहा है और यहाँ पे पिवट सपोर्ट है। निफ्टी फार्मा का इंडाइसिस का चार्ट हम लोग देख रहे हैं, आप लोग भी इसको चार्ट को लगा सकते हैं। तो पहला एंट्री के लिए हम लोग बोलते हैं 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में यहाँ पे हम लोग बोले थे कि कुछ बाय करना है तो कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद से हमारा एनालिसिस गलत ही साबित हो जाता है और प्राइस लगातार नीचे आते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो कोई बात नहीं, हम लोग क्या करेंगे फिर से और एवरेजिंग कर लेंगे। तो फिलहाल प्राइस एक पिवट पे आ चुका है और यहाँ पे सपोर्ट भी है और हम लोग को यहाँ इनगल्फिंग पैटर्न भी दिखा है। तो एक और बड़ा सा ग्रीन कैंडल आपको दिखे तो कुछ बाई करके निफ्टी फार्मा ईटीएफ या नेट एफ फार्मा ईटीएफ में आप लोग बाई करके चल सकते हैं। स्मॉल क्वांटिटी में बाई कीजिएगा क्योंकि फार्मा स्टॉक्स में थोड़ा गिरावट हम लोग को और भी नियर टर्म में देखने को मिल सकता है, क्योंकि रशिया यूक्रेन में जो टेंशन चल रहा है और इंडिया मेजर फार्मा एक्सपोर्टर है, तो एक्सपोर्ट में थोड़ा सा गिरावट हम लोग को देखने को मिल सकता है नियर टर्म में, तो उसके कारण फार्मा स्टॉक में नियर टर्म में हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकता है। इसलिए हम लोग फार्मा के ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो इसलिए दोस्तों हम लोग फार्मा स्टॉक्स में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट ना करके ईटीएफ रूट से इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्योंकि हम लोग डे टू डे ट्रैक नहीं करने का कोई ज़रूरत है। आपको ना न्यूज़ ट्रैक करना है ना क्वार्टरली रिजल्ट्स को ट्रैक करना है, बस आपको चार्ट एनालाइज करना है और इन्वेस्टमेंट करना है, ना आपको फंडामेंटल एनालिसिस करने का कोई ज़रूरत है ETFs में। तो फिलहाल की बात करें हम लोग प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से वेल बिलो चल ही रहा था और एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल आप देखते हैं यहाँ पे, तो आप लोग बाई करके चल सकते हैं, अच्छा सपोर्ट है। लेकिन हम लोग को ट्रेंड डाउनवर्ड का है तो और भी फॉल होते हुए दिख सकता है। तो यहाँ पे कुछ और एवरेज करें और फिर नीचे का पिवट पे आता है तो और भी हम लोग एवरेज करेंगे जहाँ पे सपोर्ट दिखेगा। डरना नहीं है, फार्मा इंडस्ट्री इंडिया का बहुत ही बड़ा है तो इसमें भी इन्वेस्टमेंट करते रहना है। तो इस ईटीएफ में कुछ क्वालिटी फार्मा स्टॉक हम लोग को मिल जाते हैं, जैसे डॉक्टर रेड्डी हो गया, आपका डिवीज लैब हो गया, लॉरस लैब हो गया, ये सब में आपका पैसा लग जाता है। सन फार्मा हो गया, ये सब में आपका पैसा लग जाएगा। तो आपको इंडिविजुअल कोई फार्मा स्टॉक बाई करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और बात करें हम लोग फार्मा ईटीएफ की एक्सपेंस रेशियो की, तो 0.21% का एक्सपेंस रेशियो लगता है आपको और लिक्विडिटी इसका भी हाई है, लेकिन एयूएम अभी नया ईटीएफ है इसलिए थोड़ा कम है, 63 करोड़ का ओनली एयूएम है। तभी भी आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं नेटिव फार्मा ईटीएफ में। तो अगला ईटीएफ जिसमें हम लोग कुछ खरीदारी करने का सोच सकते हैं वो है MON100 ETF। ये ईटीएफ आपका नैस्डैक 100 जो यूएस इंडेक्स है उस पर बेस्ड है। टेक्नोलॉजी कंपनीज मेनली इसमें रहते हैं, जैसे एप्पल हो गया, गूगल, फेसबुक, अमेजॉन, ये सब इसके टॉप स्टॉक्स हैं। तो अभी फ़िलहाल की बात करें प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर चल ही रहा था, उतना ही में हम लोग को रशिया और यूक्रेन में जो टेंशन दिखा उसके कारण ग्लोबल मार्केट में फॉल देखने को मिल रहा है और अभी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे भी चल रहा है। इसमें आपको कैंडल स्टिक पैटर्न देखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि कुछ ट्रैकिंग एरर आता है और MON100 का हम लोग डायरेक्टली चार्ट को एनालाइज कर रहे हैं। आप लोग जाके investing डॉट कॉम या ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर आप लोग नैस्डैक 100 का चार्ट को एनालाइज कर सकते हैं, आपको ट्रैकिंग एरर देखने को नहीं मिलेगा। तो फिलहाल की बात करें हम लोग प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नज़दीक आ चुका है और नीचे भी चल रहा है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करें, 2-3% का MON100 में भी अगर बनते हुए दिखता है तो कुछ SIP आप लोग कर सकते हैं। MON100 में भी SIP करें। लेकिन एक बात का हम लोग को ज़रूर ध्यान रखना है दोस्तों, हम लोग को यूएस स्टॉक्स में ज़्यादा और ईटीएफ में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, क्योंकि यूएस स्टॉक और ईटीएफ में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कीजिएगा तो आपको 20% टैक्सेशन लगेगा, विथ इंडेक्सेशन लगता है, मतलब जितना आपका इन्फ्लेशन चल रहा है वो माइनस करके उतना आपको एलटीसीजी देना पड़ेगा। तो इसलिए हम लोग को ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है इंडियन स्टॉक्स और ETFs में, तो हम लोग को टेन ही परसेंट एल लगेगा और वन लाख तक का प्रॉफिट हम लोग को फ्री है।
और अगला ईटीएफ की बात करेंगे MAFANG etf. ये भी ईटीएफ आपका यूएस स्टॉक्स में ही पैसा लगाता है। ये फैंग इंडेक्स पे बेस्ड है, mainly Facebook, Amazon, Netflix, Google ये सब में पैसा लगाता है और चाइना के भी दो स्टॉक बैडू और आपका अलीबाबा में पैसा लगाता है। तो ये ईटीएफ थोड़ा सा रिस्की है दोस्तों, क्योंकि इसमें मात्र टेन ही स्टॉक्स में पैसा लगाया जाता है और MON100 में करीब हंड्रेड स्टॉक्स में आपका पैसा लगता है। तो ज़्यादा सेफ्टी के लिए आप लोग MON100 को चूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा कम्पैक्ट रिटर्न चाहिए तो टेन स्टॉक्स वाला मैफेंग को भी चूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल की बात करें, इसमें भी हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था। ग्लोबल मार्केट में लगातार फॉल रशिया यूक्रेन के टेंशन के कारण हम लोग को देखने को मिल रहा था और 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है। आपको 200 डेज का मूविंग एवरेज इसमें नहीं दिखेगा क्योंकि अभी नया लिस्टिंग हुआ है, मैफेंग का न्यू फंड ऑफर आया था। तो फिलहाल की बात करें तो अभी पिवट के सपोर्ट पे है, तो यहाँ पे एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल आपको दिखेगा। ऐसे तो आज दो परसेंट का हम लोग को तेजी देखने को मिला है मैफेंग में भी, तो एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल दिखे तो उसमें आप लोग मैफेंग को भी कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। MON100 हमारा फर्स्ट चॉइस है, सेकंड आप लोग मैफेंग में बाई कर सकते हैं, लेकिन अपने पोर्टफोलियो का करीब फाइव परसेंट से ज़्यादा वेटेज आपको दोनों ETFs में नहीं देना है, फाइव परसेंट से लेस वेटेज ही देना है। और MAFANG etf की हम लोग एक्सपेंस रेशियो की बात करें दोस्तों तो 0.53 परसेंट का आपको एक्सपेंस रेशियो लगता है, जो कि इंडियन ईटीएफ से बहुत ही ज़्यादा है। और लिक्विडिटी की बात करें तो हाई लिक्विडिटी है और एयूएम करीब 1359 करोड़ का है, तो एयूएम भी अच्छा खासा है और भी इंक्रीज होने का उम्मीद है। लेकिन यूएस मार्केट बहुत ही स्टेबल होता है, उतना फॉल नहीं करता है, तो रिटर्न हम लोग को बहुत ही अच्छा निकाल करके ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देता है। इसलिए थोड़ा एक्सपेंस रेशियो भी हम लोग बियर कर सकते हैं, क्योंकि 18 to 20 percent return normally US market देता ही है। इससे भी ज़्यादा रिटर्न आप निकाल सकते हैं। टेक्निकल एनालिसिस जो हम लोग लगाते हैं तो 25 टू 30 परसेंट आप लोग return easily risk free investment करके निकाल सकते हैं। ETFs में इन्वेस्टमेंट करना हम लोग को अपने मेथड में ज़रूर शामिल करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसमें रिस्क बहुत ही कम होता है। तो होप आप लोग को कंसेप्ट समझ में आ रहा होगा इन्वेस्टमेंट कैसे करना है। हमारा एक फ्री Telegram group भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई डाउट होगा तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।